ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्।
देवतुल्यायो अम्मा शक्ति। आज स्वाध्याय चिंतन कुमार क्रमांक है 844 और आज हमारे बीच में है आदरणीय श्री Shiv Kumar Sharma साहब, जो Bikaner Rajasthan से हैं। आज दिन 26-Jan-2024, 75वां गणतंत्र दिवस, दिन शुक्रवार। और आपका जो आज विषय है वह है गायत्री मंत्र माला और माला संस्कार। आप ज्यादा समय लेते हुए आदरणीय Shiv Kumar Sharma साहब से निवेदन करते हैं कि आज का उद्बोधन जारी करें। आदरणीय Shiv Kumar.
सभी साधकों को प्रणाम। आज के इस नए सत्र को हम शुरू करें गायत्री महामंत्र से कमर सीधी करते हुए, उगते हुए सूर्य का ध्यान, प्रखर और लालिमा लिए हुए सूर्य का तेजस्व चमक। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शांति शांति शांति। उन ऋषि सत्ताओं की सूक्ष्म उपस्थिति में परम पूज्य गुरुदेव वंदे माता जी के संरक्षण में आज की इस कक्षा को हम आरंभ करें। आ, सभी भाइयों को प्रणाम। हमने इस प्लेटफॉर्म पर कई बार पहले भी बात की थी गायत्री मंत्र के साथ सद्गुणों के बारे में और गायत्री मंत्र किस प्रकार से हमारे चक्रों पे काम करता है इस बारे में हमने बात की। हमने गायत्री मंत्र और प्राण के बारे में भी आपके साथ इसी प्लेटफॉर्म पे एक बार आगे भी बात की थी। और आज हम लोग बात करना चाह रहे हैं कि गायत्री मंत्र के साथ जप करने के लिए माला की आवश्यकता है कि नहीं, क्योंकि उस समय जब हम आपके सत्र में आए थे तो कई भाइयों का प्रश्न था माला के बारे में, तो हमने ये कहा था कि हम माला संस्कार या माला के बारे में भी कभी चर्चा करेंगे। तो आज हम ये चाह रहे हैं कि माला जो क्या आवश्यक है माला के बारे में। तो मैं यहाँ अपनी स्क्रीन शेयरिंग करूंगा और माला संस्कार के बारे में भी, माला संस्कार किस प्रकार से किया जा सकता है, माला संस्कार के क्या लाभ है, ये हम जानेंगे और उसका विज्ञान क्या है, माला संस्कार के पीछे की चीजें क्या है, ये हम आज अभी इस स्क्रीन से देखने को आरंभ करते हैं। तो जैसे कि आप अभी हमारे साथ देखने जा रहे हैं, ये एक्चुअल में माला शोधन होना, माला को शोधन का मतलब है माला जब हम जप करते हैं उसके अंतर्गत जो और अन्य चीजें होती है उनका परिशोधन होए, उनके अंदर संस्कार हो और तथा उनकी प्राण प्रतिष्ठा हो, इसकी वैज्ञानिक विधि क्या है, ये ऋग्वेद परंपरा पर आधारित है। और इसके लिए अगर आप उपनिषद देखिए तो अक्षमालिका उपनिषद है, वो उसका मुख्य आधार है। और अगर हम माला की प्राण प्रतिष्ठा करें गायत्री मंत्र के लिए तो तीन तरह की मालाओं को आ, हम उपयोग माने हैं और तीनों के अलग अलग गुणों की वजह से उसको प्राथमिकता है। जैसे कि तीन गुण है, सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण। तो जो माला तुलसी की माला है, अगर हम उसकी प्राण प्रतिष्ठा करके गायत्री मंत्र का जप करते हैं तो हमारे मन में, हमारे अंदर में रजो सत, सतोगुण की वृद्धि अधिक होती है। यदि इसी प्रकार से हम गृहस्थ जीवन में है और हम गृहस्थ जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं तो उसमें सफेद चंदन की माला रजोगुण के अंदर आती है। और इसी प्रकार से जब अधिक शक्तियों की आवश्यकता पड़ती है, किसी विशेष चीजों की आवश्यकता पड़ती है, तो हम लाल चंदन की माला जो कि तमोगुण की वृद्धि करती है, इस प्रकार से उपयोग करते हैं। तो ये माला तीन तरह की हुई। यहाँ आगे बात हमें और करना होगा, इसको और अच्छे से समझना होगा कि माला शोधन के अंतर्गत हमें और क्या क्या विशेष चीजें हैं और उसमें क्या उसका विज्ञान है, इसको हम और आगे से लेते हैं। तो यहाँ माला शोधन के बारे में आ, कुछ बात है जो हम बताना चाहते हैं। ये सारा ज्ञान विज्ञान परम पूज्य गुरुदेव के वांग्मय में लिखा हुआ है। नौ नंबर वांग्मय के पेज संख्या तीन दशमलव चौतीस में आप जाएंगे तो वहां लिखे हुए। इसको शुरू करने से पहले उनके उस भाव को हम समझ ले कि हमें क्या करना चाहिए। तो गुरुदेव लिखते हैं, उपासना का लाभ और चमत्कार देखने के इच्छुक, यानी अगर आप उपासना करते हो उससे क्या लाभ होता है, उसके क्या चमत्कार है, उसके अगर कोई जानना चाहता है तो केवल और केवल साधना विधि के कर्मकांड की बारीकी नहीं ढूंढ, यानी हम केवल ये देखें ये साधना ऐसी करनी चाहिए थी, इसमें ये हो गया, ये हो गया, केवल इतना ही नहीं हो, ये तो होना ही चाहिए। यानी कहना चाहते हैं कि केवल केवल और केवल केवल साधना विधान के कर्मकांड की बारीकियों को नहीं ढूंढते रहना चाहिए, वरन अपनी शारीरिक और मानसिक भूमिका भी को भी परिष्कृत परिष्कार करने के लिए सचेष्ट रहना चाहिए।
ठीक है, विधि विधान का भी महत्व है, ठीक है, बीज मंत्र तथा दक्षिण मार्गी वाम मार्गी साधना विधान अपना अपना विशिष्ट प्रतिफल उत्पन्न करती है, पर इसके लिए उनकी समुचित जानकारी, ये ध्यान रखिए, इसके लिए उनकी समुचित जानकारी इस महाविद्या के प्रयोगकर्ता को ठीक तरह अनुभव और अभ्यास में लानी चाहिए। इसके लिए अनुभवी मार्गदर्शक और ऋषि परंपरा के शास्त्रीय पद्धति का अवलंबन ग्रहण करना चाहिए। साथ ही यह भी स्मरण रखना चाहिए कि आध्यात्मिक उपासनाओं के पथ पर गतिशील होने के आकांक्षी साधकों को अपने व्यक्तित्व की उत्कृष्टता बढ़ाना और स्थिर रखना नितांत आवश्यक, नितांत आवश्यक। यानी कि हम जब भी देखें तो हमें दोनों चीजें जरूरी है, हमारे अंदर व्यक्तित्व की उत्कृष्टता भी बढ़े और उसको उसके अंदर आगे ऊर्जा भी बढ़े हमारी। और आत्मिक प्रगति के लिए एक अनिवार्य शर्त है, ये परम पूज्य गुरुदेव ने वांग्मय नंबर नौ में ये बात बताई है। तो यहाँ मैं बात ये क्यों इसलिए क्यों बताना चाह रहा हूँ, मूल रूप से इसलिए बताना चाह रहा हूँ कि जब हम विधि विधान समझेंगे, ये ठीक है विधि विधान तो आपको समझ में आना चाहिए कि क्यों आवश्यक है, लेकिन इन सब के पीछे जो मेन कारण है वह चीज हमें जानना जरूरी है। तो उसमें ये जरूरी है कि हम इसके साथ साथ में उन चीजों को भी हम लें। और इसमें लक्ष्य सिद्ध करने के लिए अगर कोई लक्ष्य है तो तीन चीजें होनी चाहिए। आप कोई भी जीवन में काम करना चाह रहे हैं, तीन चीजें होनी चाहिए: भावना, परिश्रम, प्रमाणिकता। भावना नहीं होगी, यानी भावना का मतलब होगा आपके अंदर इच्छा ही नहीं है, आपके अंदर आगे जाने की काम नहीं, नहीं है कि कुछ करना है, तब तक काम नहीं होगा। तो भावना का मतलब होता है आप सत्य के साथ स्थिर हो और आपके अंदर समाज और प्रकृति के तत्वों को ग्रहणशीलता हो और उनके कल्याण की भावना हो, तो ये भावना है। इसके बाद आती है भावना के बाद परिश्रम। परिश्रम का मतलब मेहनत करना। तो जो हमने समाज से लिया है उसे वापस समाज में देना, ये परिश्रम कहलाता है। और प्रामाणिकता का मतलब होता है विवेक की पराकाष्ठा, अर्थात सही निर्णय लेना। निर्णय गलत ले लिया तो सब गड़बड़ होती है। तो यहाँ मैं इसलिए बता रहा हूँ कि माला का उपयोग किसी ना किसी हम उद्देश्य के लिए जप करते हैं कि चाहे हमें हमारा आध्यात्मिक उन्नति हो या समाज में उ, उ, समाज के अंदर की व्याप्त हुई चीजें दूर हो, तो यहाँ जब भी हम उसका उपयोग करते हैं तो वो तीनों चीजों के साथ जुड़ी रहती है, हमारी भावना, परिश्रम, प्रामाणिकता। तो ये जो भावना, परिश्रम, प्रामाणिकता है, इसी चीज को हम आगे लेकर हम समझना चाहें कि जो हमारी भारतीय संस्कृति है ना, इसके ऊपर बहुत ज्यादा गहरा संबंध रखती है। भारतीय संस्कृति में प्राचीन काल से ही हमारी जो ऋषि परंपरा है उनमें माला का बहुत महत्व है। आप देखेंगे तो सभी देवी देवताओं के हाथ में माला थी, अगर हम उनके उनकी फोटो देखेंगे तो उनके एक हाथ में माला, एक हाथ में कमंडल थी। माला का विज्ञान बहुत समय से हमारे साथ जुड़ा है। फिर धीरे धीरे कालखंड के अंदर हमारे कई ऐसी दूषिता आ गई, कुछ ऐसी चीजें आ गई कि हमने माला को धीरे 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 नकारना शुरू कर दिया और बोला कि भावना करे, माला की आवश्यकता नहीं है। परंतु ऐसा नहीं है। अगर हम अच्छे से समझे, उसके विज्ञान को समझे, तब हमें पता लगता है कि माला का क्या महत्व है, माला क्या चीज की होती है। सामान्यतः वैज्ञानिक रूप से हम देखेंगे तो हमारे जो घरों में जो पूजा पाठ के लिए सभी धर्मों में लगभग 108 मनकों की माला होती है। 108 प्लस एक सुमेरु होता है, वो नम्मा होता है 109। ये 109 बहुत ही सूक्ष्म होते हैं, यानी इनका कोई ना कोई विज्ञान है और ये विज्ञान हमारी साधना में हमारे साथ जुड़े रहते हैं। अगर इनको समझना हो, अगर हम चाहते हैं कि इनका क्या विज्ञान है, इनका क्या रहस्य है, यानी इसके चीजों के बारे में, तो हमें अक्षमालिका उपनिषद देखना पड़ेगा। तो ये दूसरा जो पैराग्राफ है उसको हम देखेंगे कि जितने भी वर्ण अक्षर है, वर्ण अक्षर का मतलब होता है अ, आ, ई, ये सब वर्ण अक्षर है। ये सभी वर्ण अक्षर जो कि शुरू होते हैं अ से छ तक, ये कुल इक्यावन वर्ण अक्षर है जो संस्कृत के वेद आपके अंतर अक्षमालिका उपनिषद में दिए गए। ये सारे के सारे सूर्य में है और सूर्य से गुंजयमान हो रहे, सूर्य से निकलते हैं। सूर्य हमें क्या दे रहा है? सूर्य हमें प्राण, प्रकाश और चेतना देता है। सूर्य से हमें प्राण मिल रहा है, हमें प्रकाश मिल रहा है और चेतना, चेतना का मतलब हम जो ग्रहण कर रहे हैं, हमें जो बोध हो रहा है, हम उसे खा रहे हैं, तो हमारे अंदर के अस्तित्व का विकास हो रहा है, हमारा चेतना का विकास हो रहा है, ये सब हमें सूर्य से मिल रहा है। अक्षमालिका उपनिषद है वो के ऊपर जो आधारित है वो शास्त्रीय पद्धति पर है और ये सारे के सारे जितने भी अक्षर है ये हमारे शरीर के चक्रों से संबंधित है। अ से लेके छह तक जितने भी अक्षर है, ये जो अक्षर है ये सारे के सारे हमारे चक्रों से, हमारे शरीर के चक्रों के अंदर जहां आप देखेंगे मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मणिपुर, अनाहत चक्र है, इन चक्रों के आसपास भी आपको अक्षर दिखेंगे। ये वही अक्षर है जो अक्षमालिका के अक्षर है। यानी कि अगर आपके पास में अक्षमालिका उपनिषद का ज्ञान है और उसके अंदर दिए हुए अक्षर है और उन अक्षरों का संबंध आपको अपने चक्रों से पता लग गया, तो आपकी साधना और अधिक गहरी होगी। और अगर उसी के साथ अगर आपने माला को भी उसके साथ समझना शुरू कर दिया और माला की प्राण प्रतिष्ठा में भी हमने इसको ले लिया, तो हमारे चक्रों का भेदन होगा। और जो हम साधना करें, चाहे आप गायत्री मंत्र की साधना करें तो और अच्छा है, अगर आप कोई अन्य भी साधना करें और उसमें माला संस्कार की हुई हो, माला शोधित हो, माला की प्राण प्रतिष्ठा हो, तो ये कार्य और अच्छे से और, और ऊर्जावान हो जाता है।
चक्र जो होते हैं ना, वो चक्रों में शुद्धि से, चक्रों की शुद्धि कर दी तो जो हमारा स्थूल शरीर है, उसकी जो इंद्रियां हैं, उसके जो अंग है, वो भी स्वस्थ होने लगते हैं। हमारे अंदर की जो शक्ति है वो विद्वान होने लगती है और हमारे अंदर देवी शक्तियों का आह्वान होने लगता है। देवी शक्तियां हमारे अंदर स्थूल स्थापित होने लगती है, जो हमारे आसपास की चीजों को अनुकूल बनाती है, देवी अनुग्रह से अनुकूल बनता है। सूर्य सभी ग्रह नक्षत्रों का केंद्र है, सूर्य सभी को संचालित करता है। सारी चीजों का हम निचोड़ या प्रकाश या दूरी सूर्य से लेते हैं। सूर्य हमारी पूरी इस जगत का केंद्र बिंदु है और सूर्य के केंद्र बिंदु से अगर हमें जुड़ना है तो सूर्य से निकलने वाली एक एक रश्मियों को अगर हमें जुड़ना है तो उन अक्षरों से जुड़ना होगा, क्योंकि ये अक्षर ही अक्ष मालिका के अनुसार सूर्य से निकल रहे हैं। यह एक कह सकते हैं, अगर हम बात करें कि जब हम ऊर्जा विस्फोट होके पूरे विश्वमंडल तक फैलाती है, ऐसा कहा जाता है कि सूर्य हर समय हर सेकंड परमाणु विस्फोट हो रहा है और उस परमाणु विस्फोट से जो ऊर्जा बन रही है वो बहुत तरंगित होके पहुंच रही है हमारे तक। उन तरंगित हुई ऊर्जाओं का जब हमारे धरती तक पहुंचना होता है या आसपास के वायुमंडल में जब वो फैलती है, तो ये एक प्रकार से एक ध्वनि के साथ जुड़ती है, एक ध्वनि, एक एक साउंड, एक वाइब्रेशन के साथ जुड़ती है। और जब ऋषि मुनि ने इन्हीं वाइब्रेशंस को जोड़ते हुए सूर्य से अलग-अलग तरीके से संपर्क किया, तो यही ध्वनि, यही साउंड अक्षरों के रूप में उन्हें दिखाई दी। इसीलिए ऋषि अक्षरों के मंत्र के मंत्र के दृष्टा हुए। दृष्टा का मतलब हुआ उन्होंने बनाया नहीं, मंत्र अक्षर ये सब कुछ पहले से नियोजित है, इन्हें देखा गया ध्यान की प्रगाढ़ स्थिति में, ध्यान की गहराई में इन्हें समझा गया, इन्हें महसूस किया गया। तो ये हम समझेंगे कि इनको कैसे समझा गया, इनका कैसे सब, कैसे इसका विज्ञान आया। तो अब हम बात करते हैं, चूंकि अक्षरों के बाद हमारे पास आती है माला। माला क्या है, माला का क्या अर्थ है और माला किसे कहते हैं, माला के अंदर 108 दाने किस कारण से होता है, इसके विज्ञान को समझने का प्रयास करते हैं। माला शब्द तो चूंकि इस स्त्रीलिंग है और संस्कृत भाषा से आई है, म और ल व्यंजन से आकर लगाकर इसे बनाया गया। माँ का अर्थ होता है शोभा और ला का अर्थ होता है अर्थ होता है देना। अर्थात एक पंक्ति एक सीधी में लगी हुई क्रमवार एक तरह की एक वस्तु, यानी उसके अंदर एक एक पंक्ति है जिसमें सब एक क्रम से है और एक ही तरह की चीजों को निरंतर देने वाले सुंदर क्रम, जैसे मोतियों का क्रम, तुलसी के दानों का क्रम, रुद्राक्ष का क्रम, तो इन्हें माला कहते हैं। माला का मतलब होगा जैसे कि आप सामान्य रूप से तो यहाँ माला यूज करते हैं, कई बार हम अपने घरों के सजावट करते हैं ना, तो हम कहते हैं कि वो जो लाइट वाली माला लगा लेते हैं घरों पे, लाइट वाली, तो वो माला क्या होती है, एक एक सीक्वेंस में एक ढंग से पिरोई गई एक एक दूरी, निश्चित दूरी पर सुंदर आकृति की वह एक एक दाने जो हमें बाहर से दिखने पर शोभावान होते हैं, उसका आकार आनंदित देता है, उसकी उसकी जो बनावट है वो आनंदित देते हैं, तो हम उसे माला कहते हैं। इस प्रकार से माला एक क्रम में गूंथी हुई उन मोतियों की, उन कड़ियों की, उन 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 वस्तुओं की एक आकृति होती है जो एक सीक्वेंस में रहती है। तुलसी, रुद्राक्ष, चंदन, सोना, चांदी, हम ये समझेंगे आगे, अनेक अनेक तरह की होती है, उनका अलग अलग जो स्वरूप है उसका भी इफेक्ट होता है। और ये माला जो होती है उसके मध्य में एक सुमेरु होता है, उस सुमेरु का हम उल्लंघन नहीं करते। जैसे कि हम सूर्य भगवान, हम शिव मंदिर जाते हैं, वहां हम दर्शन करते हैं, तो वहां जब हम जल चढ़ाते हैं तो जिस जो जल जा रहा है उस जगह से हम परिक्रमा नहीं करते, हम घूम के वापस आते हैं। ठीक इसी प्रकार से जब भी माला जप की जाती है तो माला को उल्लंघन नहीं किया जाता, वापस रिवर्स में उसे जप किया जाता है। जो सुमेरु होता है, जो बीच में बनी हुई गांठ होती है, बाहर अलग अलग दाने, उभरे हुए दाने होते हैं, उनको हम लांघते नहीं, उसको हम ऊपर नहीं जाते। ये माला का बीच का केंद्र होता है। अब बात आती है कि माला के अंतर्गत जो 108 दाने हैं, प्लस एक, एक सौ आठ प्लस एक, एक सौ नौ, उसका क्या महत्व है। भारतीय संस्कृति में 108 संख्या बहुत वैज्ञानिक है और दार्शनिक और अलग-अलग एंगल से। जैसे कि अगर मैं शिव पुराण पढ़ूं तो शिव पुराण में कहा गया है कि 108 दानों की माला सबसे श्रेष्ठ है, 100-100 की और श्रेष्ठ है और 50 की मध्यम होती है। हम, हम देखेंगे तो 27 हमारे नक्षत्र हैं, 27 नक्षत्रों के 4 चरण है। अगर 27 को 4 से गुणा करते हैं तो 108 की संख्या आती है। मस्तिष्क के अंदर ब्रह्म ग्रंथि होती है, ऐसा बताया गया है। गायत्री महाविज्ञान के पेज संख्या 352 में आप पढ़ेंगे तो मस्तिष्क में ब्रह्म ग्रंथि के मंथर गति से गुंजार करने पर 108 दचके लगाकर हंस चलता है, ऐसा लगा, ऐसा कहा गया है। यानी हमारे मस्तिष्क के अंदर एक ब्रह्म ग्रंथि है, जिसको हमने पिछली कक्षा में पढ़ा, तीन तरह की ग्रंथियां होती है, ब्रह्म ग्रंथि, विष्णु ग्रंथि, रुद्र ग्रंथि। तो इन तीन ग्रंथियों में जो हमारी ब्रह्म ग्रंथि है, जो हमारे आज्ञा चक्र यानी मस्तिष्क के मध्य में रहती है, उस उस ब्रह्म ग्रंथि में जो हंस है वो 108 दचके लगाकर चलता है। ये 108 का वर्णन वहां मिला हुआ है। अक्षमालिका उपनिषद में समझेंगे, उसमें ये बताया गया है कि कुल इक्यावन अक्षर है। जो इक्यावनवा अक्षर है छह कार, छह कार मतलब सुमेरु, जो मैंने आपको बताया उसका उल्लंघन नहीं किया जाता, उसको आप अलग करते हुए तो बीच में बाद में बच गए पचास अक्षर। पचास को दो बार में अगर लिया जाए, पचास पचास दो पंक्तियों में लिया जाए और इसके साथ में आठ अक्षर जो प्रत्येक पंक्ति के प्रथम अक्षर है, जिनको हम हृदय चक्र के अष्टदल कहते हैं, वो आठ और ले लिया जाए तो 108 और नम्मा यानी क्षंकार नौवां हो जाता है। इसी प्रकार से देखेंगे सूर्य एक वर्ष में दो लाख सोलह हजार कलाएं बदलता है और छह माह में उत्तरायण और छह माह में दक्षिणायन रहता है। इस प्रकार से छह माह में अगर उसकी कुल कलाओं की गणना की जाए, यानी उसका एक भाग किया जाए दो लाख सोलह हजार का, तो वो आता है एक लाख आठ हजार। एक लाख आठ हजार में से अगर हम शून्य हटा दे तो एक सौ आठ की संख्या होती है। इसी प्रकार से मनुष्य 24 घंटे में 21,600 बार श्वास लेता है, 24 घंटे में। अगर बात करें 12 घंटे की तो ये संख्या आती है एक लाख दस हजार आठ सौ। दस हजार आठ सौ का हम दो बिंदु हटा दे, शून्य हटा दे, तो ये भी संख्या आती है 108 की। अर्थात 108 प्लस एक सुमेरु 109 दाने बहुत महत्वपूर्ण माने जाते हैं। वो धातु के भी होते हैं, सोना चांदी तांबे के भी होते हैं, वो पत्थर के भी हो गए जैसे मूंगा मोती हीरा आदि, और किसी वृक्ष की वनस्पति से भी होती है, तुलसी चंदन रुद्राक्ष आदि। प्रत्येक धातु पत्थर लकड़ी के अपने अपने उपयोग है, अपना अपना उसका इफेक्ट है और उसके अपने अपने गुण कर्म स्वभाव से हमारे शरीर पर वो ऊर्जा आती है, जो हमारे शरीर को स्थायी और शून्यता की उपयोगिता के साथ जोड़ती है। और यहाँ हम ये समझना चाहते हैं कि इन गणित, इन विज्ञान को हमारे भारतीय संस्कृति में बहुत पहले से जाना गया और उसका उपयोग किया गया। और जब कोई व्यक्ति इन इन माला के इन 808 दानों को जानकर साधना करता है तो उसकी जो तपस्या है, उसकी जो साधना है, उसके अंदर और अधिक प्राण आ जाता है, उसके पीछे और चीजें जुड़ जाती है, उसके अंदर की चीजें वैज्ञानिक हो जाती है। तो ये हमें समझने की बात हुई। अब इसका माला का संस्कार किया जाता है। माला संस्कार का जैसे अभी हमारे भारत में प्रभु राम जी की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा हुई, तो प्राण प्रतिष्ठा के लिए पहले उसकी मूर्ति का संस्कार हुआ, शुद्धिकरण हुआ। मूर्ति आई थी कहीं पत्थर से, उसे तराशा गया, तो जिन लोगों ने तराशा गया उसके कुछ भाव थे, उनके अंदर के कुछ संस्कार थे, वो भी मूर्ति के साथ पिरोए गए थे। ऐसा अभी बहुत सारे रिसर्च बता रही है या बहुत सारे वीडियो भी हम यूट्यूब पे देख रहे हैं कि प्रभु श्री राम की मूर्ति जिस समय प्राण प्रतिष्ठा से पहले के जो फोटो है और मूर्ति के प्राण प्रतिष्ठा के बाद के जो फोटो है, उनमें अंतर आ गया। मूर्ति वही है, श्रृंगार वही है, लेकिन प्राण प्रतिष्ठा के बाद उसकी भाव भंगिमा, उसके अंदर के आकार, उसके अंदर के भावों में बदलाव आया।
ये क्यों हुआ? क्योंकि पहले के जो संस्कार थे, जब वो लाई गई, वहां बनाया गया था, वह संस्कार हटे गए। उनको हटाने को कहते हैं उनके अंदर उनका शोधन करना। तो पहले उन संस्कारों को शोधन किया गया, उन्हें हटाया गया और फिर वहां पे उस संस्कारों को प्रदर्शित, उस संस्कार को डाला गया और वह संस्कार स्थिर रहे, उसकी प्रतिष्ठा कर दी, उसके प्राण के साथ उसे जोड़कर प्रतिष्ठित कर दी। अब जो भी भावना से वहां आएगा और अपने शुभ शुभ और अंदर के अच्छी भावनाएं वहां प्रेषित करता रहेगा, तो हम सबकी, पूरे भारतवर्ष के जो भी लोग दर्शन करने जाएंगे या पूरे विश्व के लोग जो भी अपने अपने स्थान पर बैठते हुए उस भावना वहां प्रेषित करेंगे, वो उस मूर्ति में आने लगेगा। और जब भी कोई व्यक्ति उस मूर्ति को दर्शन करेगा, उससे जुड़ेगा, उसे वह ऊर्जा महसूस होने लगेगी। तो ये विज्ञान है। हमारे यहाँ मूर्ति को बना के उसको दर्शन करने तक ही सीमित नहीं है, उन्हें ये जानकारी नहीं है कि इसके पीछे का विज्ञान क्या है। तो इसके पीछे का विज्ञान क्या है? इसके पीछे का विज्ञान है संस्कार। संस्कार का मतलब क्या होता है? संस्कार हमारे अंदर की निहित इच्छा शक्ति होती है। जैसे हमारे माता पिता है, उनके हमारे अंदर के संस्कार होते हैं, तो माता पिता की जो इच्छा होती है हम वैसा करते हैं। हमारे आसपास के लोग अच्छे बुरे भावना वाले होते हैं, हम उन्हें देखते हैं और फिर हमारे अंदर इच्छा बनती है कि नहीं हम ऐसा बनेंगे, हम ऐसा करेंगे। ये जो इच्छाएं ये धीरे धीरे आचरण में बदलती है। इच्छा थी अंदर वो, और वो धीरे धीरे आचरण में बदलता है। तो जैसा हमारा अंदर का इच्छा होगी, जैसे हमारे अंदर की भावना होगी, हमारा शरीर भी वैसे ही कार्य करेगा और वैसे ही वो फल मिलेगा। और इसी फल को, इसी को, इसी को संस्कार कहते हैं और कुसंस्कार कहते हैं। इस प्रकार से जब हम साधना करते हैं तो उनमें सतोगुणी इच्छा शक्ति, रजोगुणी क्रिया शक्ति और जो तमोगुणी है, जो तमोगुणी है वो भोग शक्ति यानी शरीर बल को प्राकृतिक गुण देती है। यानी तीनों तरह के संस्कार है। ऐसे माना जाए तो संस्कार को महर्षि पतंजलि ने तीन तरह के संस्कार, रजोगुणी संस्कार, तमोगुणी संस्कार और सतोगुणी संस्कार। महर्षि पतंजलि ने तो पूरा का पूरा संस्कार के बारे में ही बताया। योग विज्ञान आप पढ़ेंगे तो उन्होंने यही लिखा है कि वास्तविकता में योग के द्वारा हमारे चित्त के संस्कारों का परिशोधन किया जाता है। उन्होंने भी ये तीन संस्कार बताए और उन्होंने कहा भी है कि पहले जो हमारे आंतरिक जगत में तमोगुण है उन्हें हटाने के लिए रजोगुण की वृद्धि की जाए, फिर रजोगुण के संस्कारों को खत्म करने के लिए सतोगुणी संस्कार बढ़ाया जाए, फिर अंत में सतोगुण वाले संस्कारों को भी नाश करने से हमारे जीवन के समस्त संस्कारों को हम हटा सकते। ये वहां ये वहां उस योग पतंजलि के योग दर्शन में बताया गया। यहाँ हम देखते हैं तो ये तीनों संस्कार हमारे साथ भी जुड़े होते हैं, ये हमारे अंदर भी है और आसपास के पदार्थों में भी है। जैसा हम भोजन करते हैं वैसे संस्कार जाते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि भाई लहसुन प्याज मत खाओ, ये हमारे अंदर तमोगुण लाता है। तो तमोगुण का संस्कार उसके अंदर विद्यमान होता है। जैसा खाए अन्न वैसा होए मन, ये छंदोग्य उपनिषद में बताया गया है। तो इसी प्रकार से।
जो वस्तु आप जप करने के लिए ले रहे हैं उनके संस्कार भी पहले से विद्यमान है। अगर उनके ऐसे संस्कार जो शुभ नहीं है, जो ठीक नहीं है, जो बनाने वाले के उसके साथ जुड़ गए, उन्हें हटाया जाना होता है। इसे कहते हैं माला संस्कार के लिए माला का शोधन करना, माला को शोधन करना। तो माला शोधन की प्रक्रिया होती है, उसके साथ उसकी चीजें भावनाएं जुड़ी होती है। और जब वो शुद्ध हो जाती है तो माला का शोधन के बाद माला की प्राण प्रतिष्ठा करनी होती है। तो तीन तरह के जो गुण है, सतोगुण, ये तीन तरह की ऊर्जाओं को अपने जीवन में उपयोग ले सकते हैं। सतोगुणी माला का क्या होता है? सतोगुणी माला की जब प्राण भावना में अगर हम करते हैं तो वो पवित्रता की ओर अग्रसित होती है, वो आत्म विद्या का बल देती है, ब्रह्म विद्या कही जाती है। और विशुद्ध और आज्ञा चक्र से इसका विशेष महत्व होता है। ये हमारे विशुद्ध आज्ञा चक्र को एक्टिवेट करती है। रजोगुण वाली जो माला होती है, रजोगुण माला का जो जप किया जाता है, जो हमने शुरू में बताया, अगर उसका प्राण हमारे अंदर आता है तो वो हमें महत्वाकांक्षी बनाता है, मन को अभिवृद्धित करता है और ललक पैदा करता है और आगे बढ़ने के लिए जो जो हमारे भौतिक जीवन की उन्नति में काम करता है, उसका स्थान हमारे यहाँ मणिपुर और अनाहत चक्र होता है। मणिपुर और अनाहत चक्र के बारे में हमने पिछली बार भी बातचीत की। मणिपुर और अनाहत चक्र हमें वैश्य और शुद्ध क्षत्रिय के भाव हमारे अंदर पैदा करता है। इसी प्रकार से मैं बात करूं अगर तमोगुण माला का, तो तमोगुण माला हमारे इंद्रियों को बल देता है, हमारे शरीर को बल देगा, हमारी शारीरिक क्षमता को बढ़ाता है। ये हमें भोग और आलस्य, प्रमाद, ज्यादा भोजन करना, यानी शक्तियां, शारीरिक शक्तियों को बढ़ाने में काम करता है। और इसका स्थान होता है मूलाधार और स्वाधिष्ठान चक्र, और इसे ये प्रभावित करता है, इसे ये बलवान बनाता है। माला संस्कार में जब हम इन सभी तीनों तत्वों को, तीनों चीजों को शुद्ध करते हुए जप करते हैं, तो उनके माला के अंदर के संस्कार भी हमारे अंदर आने लगते हैं। जैसी माला हम जप करेंगे, जिस तरह की माला का हम जप करेंगे, वैसे संस्कार हमारे अंदर आ सकते हैं। हमें चाहिए कि हमें तमोगुण के लिए चाहिए तो तमोगुणी वाले जप करें, रजोगुण के चाहिए रजोगुणी, और सत्वगुण के लिए चाहिए तो सत्वगुणी। हमारे अंदर जो भावनाएं चाहिए उनको हम आगे पीछे करके एडजस्ट कर सकते हैं, अपने अंदर समाहित कर सकते हैं। तो ये एक एक जगह ऐसा भी हुआ जब हमने देखा था कि माला संस्कार के अंतर्गत हमने कोई द्रव्य ऐसा था जिसको हमने अधिक मात्रा में काम में ले लिया, गलती से उसको ले लिया। जैसे कि उसमें आता है जब माला शोधन किया जाता है तो उसमें गोमूत्र आता है, गोमूत्र का वहां नहीं उपयोग हो नहीं पा रहा था, मिल नहीं रहा था, तो गोमूत्र की जगह गोमूत्र का अर्क ले लिया। आप सभी जानते हैं कि अर्क की पोटेंशियलिटी तो बहुत ज्यादा गहरी हो जाती है, तो गोमूत्र के अर्क को माला शोधन में काम में लिया।
और गोमूत्र का अर्क जब माला में घुस, माला के अंदर अवशोषित हो गया और उसी माला से जब कोई साधक जप करने लगा तो सारी के सारी जो ऊर्जा उसके शरीर में जाने लगी। तो वो क्या होता है, गोमूत्र ज्यादा पीने से क्या होता है, हमारा पेट साफ होने लगता है। तो दूसरे दिन देखा जितने भी साधक थे जो उस, उस शिविर में थे, माला संस्कार कराने के बाद उन सबको लूज मोशन होने लगे। तो गहराई से देखने पे पता लगा कि इसका कारण, इसका विज्ञान ये था। तो कई चीजें ऐसी होती है जब माला संस्कार हम करते हैं, तो पूर्व समय में तो ऐसा सिस्टम था जो इसके पूरे ज्ञाता थे, वह माला को शोधन करते समय उससे विशेष औषधियां का उपयोग कर दिया जाता था और उस विशेष औषधि से शोधित की हुई, परिशोधित की गई माला से जप करवाया जाता था। वह माला से मंत्र के साथ वो जब माला शरीर में जाती है, हाथ में घर्षण होती, तो वह ऊर्जा वह शरीर में औषधि पहुंच जाती। ये उसमें ऐसा वर्णन भी कई जगह मिलता है। माला के जो अवशोषण करने की जो ताकत है वो बहुत ज्यादा होती है, वो ऊर्जा को अपने अंदर खींच लेती है और वही वो साधक जब जप करता है तो वही ऊर्जा उसे वापस अपने शरीर में आने लगती है। यानी माला और माला के साथ साधक का एक गहरा संबंध है। अगर साधना है और साथ में माला है तो उसे बल मिलता है। ठीक इसी प्रकार से जैसे कोई एक व्यक्ति चलता है और उसके सहयोगिनी कोई चलती है, एक शक्ति चलती है, तो उसे बड़ा अच्छा लगता है कि मेरे साथ कोई शक्ति खड़ी है। इसी प्रकार से माला भी एक साधक के साथ चलने वाली प्रक्रिया में साथ चलती है, आगे बढ़ती है और वह एक सहयोग, एक साधक की भूमिका निभाती है। माला के दानों की प्राण प्रतिष्ठा, उनके शोधन, उनके बारे में हम बात करें तो उन्हें शोधन करने के लिए मूलतः पंचगव्य ही चाहिए। पंचगव्य के अंतर्गत हम उसे शोधन करते हैं, मंत्र उच्चारित करते हैं, पंचगव्य बनाया जाता है और उसमें पूरी की पूरी 108 प्लस 9 दानों की जो माला है उसे उसमें रख के उसे साफ किया जाता है। फिर उसे बाहर निकाल के उसको पानी से साफ करके उस पर चंदन और इत्र लगाया जाता है और फिर माला को आ, माला के अंदर जो वो संस्कार है वो निकल रहे हैं, ये भावना करते हुए अब बात आती है उसके उनके अंदर शुभ और ऊर्जावान अक्षरों की प्रतिष्ठा करना। तो जो हमने बात की थी कि माला के 108 दाने होते हैं, उन प्रत्येक दाने में एक एक अक्षर जो कि सूर्य से आने वाले अक्षर है उनको वहां प्रतिष्ठित करवाया जाता है मंत्र उच्चारित करते, और उसकी प्राण ऊर्जा वहां समाहित करवाई जाती है और उसके बारे में उन्हें बताया जाता है। तो संस्कृत भाषा के अगर हम वर्ण अक्षर लेंगे तो वो अ से जो छ तक के अंतर्गत है, उन प्रत्येक शब्द का अपना अपना एक स्वरूप है, अपना अपना गुण है और उन प्रत्येक अक्षर के एक ऋषि है, एक देवता, एक छंद है। और इस प्रकार से सभी सभी मन के जो मन के हैं उन सबके अंतर्गत एक एक अक्षरों की शक्ति वहां विद्यमान होने लगती है। और जब वो विद्यमान हो जाती है, वह जब वो प्रतिष्ठित हो जाती है तो उसे स्थिर कर दिया जाता है।
शरीर विज्ञान के निर्माण करने वाले जो मेडिकल साइंस है वो कहते हैं कि शरीर में जो परमाणु उत्पन्न हुआ है उनमें कोशिकाएं हैं और कोशिकाओं से भी उनके अंदर उत्तक है और उत्तक का समूह पूरे पूरे अंगों का निर्माण करता है, यानी कि पूरे पूरे जो शरीर है उनकी जो सबसे छोटी चीज है वो कोशिकाएं आ रही है। परंतु प्रश्न आता है कि परमाणु का निर्माण कैसे हुआ, कौन सा परमाणु किस अंग से वृद्धि करेगा, कौन से परमाणु से कौन सी चीज बनेगी, ये अभी नहीं आ रहा है। जैसे कि अंतर्स्रावी ग्रंथियां हैं, अंतर्स्रावी ग्रंथियों से जो हार्मोन्स निकलेगा वो हार्मोन्स किस प्रकार से कार्य कर रहे हैं अभी तक हमारा मेडिकल साइंस पे पूरे अच्छे से समझ नहीं पाया। अभी तक हार्मोन्स की इतनी जटिल क्रिया हो रही है जिसे हम पकड़ नहीं पा रहे। अभी हम उसे ठीक करने के लिए बाह्य दवाइयां उपयोग ले रहे हैं, लेकिन हम ये जान नहीं पा रहे कि उसका मूल कारण कहाँ है, कहाँ से उन हार्मोन्स का। अगर हार्मोन्स है ही नहीं तो कुछ समय तक के लिए बाहर से दिया जा सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि नया बनाया जा सकता है। वो बनता कैसे है, उसका उपयोग कैसे करते हैं। ये हार्मोन्स जो है वो रस है और रस का जो संबंध है ना वो ऊर्जा के स्रोत से आता है। जब आप किसी एक ध्वनि को बार बार बोलेंगे तो आपका शरीर तरंगित होने लगता है और तरंगों से वो ऊर्जा बढ़ती है। उदाहरण के तौर पर आप जब देखेंगे, अगर आप यहाँ बैठते हैं और एक एक अक्षर है लंग, आप बोलेंगे लंग, ल एक अक्षर है, आप जब बोलेंगे तो आपको महसूस होगा आपका पूरा ध्यान मूलाधार चक्र में जा रहा है। तो मूलाधार चक्र में जो ग्रंथियां हैं, आसपास की जो रस तन्मात्राएं हैं, वो एक्टिवेट होने लगती है। इसी प्रकार से आप जब ह बोलेंगे, हंग, तो आपको महसूस होगा गले के अंदर जो हमारा विशुद्धाख्य चक्र है, इसके अंदर प्राण ऊर्जा का प्रभाव बढ़ जाते हैं। हंग, आप बोले भी नहीं, अगर ध्यान भी करेंगे तो भी आपके अंदर वो प्रभाव पड़ना शुरू हो जाता है। ये इतना गहरा है कि हमारे प्रत्येक अक्षर के साथ हमारा शरीर का कोई अंग जुड़ा है। जब हम इन इक्यावन अक्षरों का उच्चारण करते हैं तो हमारे शरीर के सारे अक्षरों का, सारे शरीर के तंत्रों का जुड़ाव हो जाता है। तो वह जुड़ाव हम बोल, जो व्यक्ति जो माला शोधन करवाई जाती है वो किसी व्यक्ति से नहीं कराई जाती कि साहब आप पंडित जी को बुला दो कर देता है। जो साधक माला संस्कार करना चाहते हैं उन्हें स्वयं को करना होता है। एक आचार्य के मार्गदर्शन में वो कर सकता है, लेकिन अक्षमालिका उपनिषद में बताया गया है कि माला संस्कार का कार्य वो साधक को स्वयं करना होता है। स्वयं इसलिए कि उस माला और उसके शरीर का कनेक्शन बन जाए, उसका जो आपस में कनेक्शन बन जाए। जब वो कनेक्शन एस्टेब्लिश हो गया तो फिर जब जब माला का दाना घूमेगा और वो अक्षर आएगा, उसके शरीर में वो चक्र जागृत होने लगेंगे।
और अगर मैं बात करूं इसको ज्योतिष विज्ञान के अनुसार, तो ज्योतिष विज्ञान भी इसके बारे में बहुत गहराई से बताता है। वो कहता है कि सूर्य सबसे ज्यादा ऊर्जावान है, सूर्य से सब कुछ प्रकाशित हो रहा है। और हमारे जो भारतीय धर्म है उसके अंतर्गत जो पंद्रह पंद्रह दिन है, शुक्ल और कृष्ण पक्ष, इनको दो भागों में बांटा गया है। पंद्रह दिन से एक माह के अंदर एक पंद्रह पखवाड़ा एक पंद्रह दिन का होता है, वो सूर्य का होता है, एक बार वो चंद्र का होता है। और इस प्रकार से कृष्ण और जो शुक्ल पक्ष के नाम से उन्हें पुकारा जाता है, उन्हें बताया जाता है। और इनमें दो तरह की विद्युत धाराएं प्रवाहित होती है और इन दोनों तरह की विद्युत धाराओं को हम अपने जीवन में महसूस करते हैं। और चंद्रमा से जो पदार्थ प्राप्त हो रहा है, चंद्र शब्द जो चदी धातु से बना है, इसका अर्थ है सुख। ये लौकिक सुख, मानसिक सुख, आनंद को प्रदान करता है, ये मस्तिष्क को शांत करता है और ये ऊर्जावान बनाता है, ये रजोगुण रस को उत्पन्न करता है। इसीलिए आप देखेंगे कि जहां भी प्रेम प्रसंग की बात आती है वहां पे चंद्रमा को कहा जाता है और चांद से गाने गाने के बारे में बताया जाता है। और हमारे भारतीय संस्कृति में तो करवा चौथ का जो विशेष जो पर्व है वो चंद्रमा के साथ जुड़ा है, चंद्रमा उसमें केंद्रित है। तो चंद्रमा की ऊर्जा हमारे जीवन में बहुत गहरी है। इसी प्रकार से सूर्य जो है वो ऊर्जा देता है। सूर्य हमारे सारे लोगों के अंतर्गत, यानी जितने हमारे आसपास के लोग हैं उनको वो नियंत्रित करता है, उन्हें प्राण देता है। तो यहाँ दो चीजें हैं, चंद्रमा और सूर्य। जो सूर्य है वो हमें पुरुष का प्रकाश देता है, यानी प्राण देता है, और चंद्रमा री स्त्री का प्रकाश देता है, ये हमारी आध्यात्मिक उन्नति को प्रदान करता है। ये दोनों की ऊर्जाएं हमारे जीवन में आती रहती है। ये दोनों की ऊर्जाएं किस प्रकार से आती है? जब हमारे यहाँ उत्तरार्ध और दक्षिणार्ध गोलार्ध होता है उसके रूप में आता है। जब हमारे चंद्रमा की कलाएं घटती है बढ़ती है तब आता है। जब हमारे यहाँ नक्षत्रों की भूमि में प्रभाव पड़ता है उसकी वजह से आता है। जब हमारे यहाँ सूर्य की अंश किरणों का जब प्रभाव पड़ता है, सूर्य एक, एक स्थान से दूसरे तब आता है।
रहने दो ना तुमने क्या करते।
और जब वो प्रभाव पड़ता है पंद्रह पंद्रह दिनों से, यानी पंद्रह दिन के एक पक्ष और अगला शुक्ल और अगला अगले, उसके वजह से वो आता है। और इसी से हमारी ऋतुएं बनती है, हमारी ऋतुओं से हमारे आसपास की वनस्पतियां बनती है और हम वो पदार्थ खाकर अपने आप को वैसा ऊर्जावान महसूस करते हैं। यानी कहीं ना कहीं आपको जाने अनजाने में, आपको पता हो या ना पता हो, आप प्रकृति के उन पदार्थों का भोग कर रहे हैं, आप ऋतु काल में हैं, तो आपके अंदर सूर्य और चंद्रमा की ऊर्जा आपके अंदर समाहित है। आपके अंदर सूर्य की और ऊर्जा समाहित है। यदि इसका विज्ञान हम समझ ले तो यही चीज हम माला के साथ जोड़कर जो गुण चाहिए, जो ऊर्जा चाहिए, उसे हम प्राप्त कर सकते हैं। यही माला से हमें आ सकता है। तो ये कहाँ से किस तरह से होगी?
इसको भी हमें समझना है। और माला संस्कार, माला संस्कार किस प्रकार से किया जाए, माला संस्कार किस प्रकार से हो, इसको भी हमें देखना होगा। माला संस्कार के लिए कौन सी तिथियां होती है, इनका भी गहरा संबंध है। जैसे कि आप अगर विशेष तिथियों को देखेंगे तो उनके अलग-अलग तिथियों पे माला संस्कार करना और ज्यादा फायदेमंद होता है। तो इसको हम और अलग जगह से इसको देखते हैं कि माला संस्कार का कब है। अब ये यहाँ देखते हैं कि माला की जरूरत है या नहीं। अक्सर लोग कहते हैं कि माला जप करने की क्या जरूरत है, जप करने के लिए पर्याप्त ठीक है कि हम केवल बोले, जैसे माला की क्या आवश्यकता है। तो यहाँ मन में जप करने से एकाग्रता तो बढ़ती है, लेकिन माला के मन को से जब आप उसका अर्थ जान लेते हैं तो उसके साथ हमारी ऊर्जा और ज्यादा गहरी हो जाती है। जप के साथ साथ में माला के जब साथ जुड़ता है तो उसकी ऊर्जा, उसके जो गुण धर्म है वो भी हमारे साथ जुड़ने लगते हैं। तो जैसे कि आप घास खोदने के लिए अंगुलियों से आप घास खोदते हैं तो उससे हमें बहुत मुश्किल होती है, तो हम औजार ले लेते हैं जिससे हमारे उंगलियों पे दबाव नहीं पड़ता है। हम उस खुरपी कहते हैं, उस खुरपी से घास खोदी जा सकती है, तो काम आसान हो जाता है, तकलीफ नहीं होती है और ज्यादा बढ़िया हो जाता है। इसी प्रकार से जब हमारे अंदर के चीजों को ठीक करने के लिए ज्यादा ऊर्जा, ज्यादा शक्तियों का वर्धन करने के लिए यदि माला हमारे साथ हो तो माला औजार की तरह काम करती है। एक साधक के लिए माला एक ऐसी औजार बन जाती है जो उसे आगे के रास्ते पे ले जाती है। ये गुरुदेव के वांग्मय नंबर 12 में दिया गया, आप वहां देखेंगे। अक्षमालिका उपनिषद के अंदर जो कि ऋग्वेद से संबंधित है, इसमें प्रजापति ब्रह्मा और कुमार कार्तिकेय इनके प्रश्नोत्तरी शैली में बताया गया है। उन्होंने पूछा उस शैली में कि अकार, उकार आदि प्रतिष्ठान प्रतिष्ठित होने का वर्णन क्या है किया गया है। इसमें सर्वप्रथम अक्षमालिका के विषय में जिज्ञासा की गई है। इन इन लक्षणों से कुछ चीजें हमें बताई बताने का प्रयास किया। अगर हम वहां उस पुस्तक उस अध्ययन करें अक्षमालिका को तो हमें पता लगेगा कि कितना गहराई से वो हमें समझाने का प्रयास किया है कि अक्षमालिका के अंदर कौन-कौन से अक्षरों के कौन-कौन से लक्षण होते हैं, उनका क्या गुण धर्म होता है और वो किस प्रकार से हमारे शरीर के अंदर जुड़े होते हैं, कौन-कौन से अक्षरों के। तो इस प्रकार से ये अक्षमालिका का एक बहुत गहरा विज्ञान हमारे साथ जुड़ा है। तो इसके समय में भगवान जो गुरु यानी कार्तिकेय का जो प्रश्न है कि हे भगवान आप कृपा करके अक्षमालिका की भेद विधि बताने का अनुग्रह करें, जिसका लक्षण क्या है, कितने भेद हैं, कितने सूत्र हैं, घटना प्रकार यानी पिरोने का प्रकार आदि क्या होना चाहिए, अक्षर के कौन से अक्षर हैं, क्या प्रतिष्ठा है, कौन कौन अधिदेवता है, उनका क्या फल है, ये हमें बताइए। तो वहां भगवान उसके उत्तर देते हैं कि हे ब्राह्मण, ये अक्ष मालिका, प्रवाल, मोती, स्फटिक, शंख, चांदी, स्वर्ण, चंदन, पुत्र जीविका, कमल और रुद्राक्ष, ये दस प्रकार की होती है। ये अ से लेकर छह अक्षर तक के युक्त विधि पूर्वक धारण की जाती है। स्वर्ण, चांदी, तांबा निर्मित तीन सूत्र होते हैं और उन स्वर्ण के समान मनकों के मुख विहीर छेद में दाहिने भाग में चांदी, बाएं भाग में तांबा, मुख विधिर और पूंछ के साथ पूंछ क्रम नियोजित करना होता है। यानी कि अक्षमालिका का आप अगर ये पढ़ेंगे तो आपको ये वर्णन मिलेगा कि इसका विज्ञान हमारे उपनिषद में दिया गया है। मैं यहाँ सिर्फ इसके लिए बताना चाह रहा हूँ कि आपको ये पता नहीं लगे कि ये कहाँ से आया है, तो आप इसको वहां जाकर और अच्छे से गहराई से पढ़ भी सकते हैं और समझ सकते हैं। अब यहाँ आती है कि मालाओं के अलग अलग प्रकार कैसे होते हैं। तो मालाओं के अलग अलग प्रकार अलग अलग हमारे ग्रह नक्षत्र से जुड़े। जैसे कि सूर्य की ऊर्जा बढ़ाने के लिए अगर हमारे पास जप करने के लिए माणिक्य, रुद्राक्ष या बिल्व की लकड़ी हो तो सूर्य की ऊर्जा, सूर्य हमारे जो ऊर्जा है वो बढ़ती है। इसी प्रकार से अगर हमारा चंद्र ग्रह कमजोर है तो मोती, शंख या सिप की माला से जप किया जाता है। अगर मंगल ग्रह कमजोर है तो मूंगा या लाल चंदन से किया जाता है। इसी प्रकार से बुध के लिए पन्ना या कुश कुश की जो माला है उससे किया जाता है। गुरु के लिए हल्दी के लिए हल्दी की माला होती है, शुक्र के लिए स्फटिक की माला, शनि के लिए काले हरिक की माला और राहु के लिए गोमेद की माला, केतु के लिए लहसुनिया। इस प्रकार से तुलसी की माला मन में वैराग्य की भावना लाती है और भगवान विष्णु, राम, कृष्ण आदि के लिए उसका उपयोग किया जाता है। यानी भगवान राम की अगर आप इस्कॉन टेम्पल में जाएं तो वहां जब साधक की उच्च स्थिति बन जाती है तो उन्हें तुलसी की माला से जप करवाया जाता है। वहां ये चंदन और इसकी माला नहीं उपयोग में ली जाती है, क्योंकि वहां मन में भगवान विष्णु के प्रति भाव लाना है तो वैराग्य लाना है दुनिया से हटकर, तो यहाँ उसकी आवश्यकता होती है। इसी प्रकार से रुद्राक्ष माला शिव जी के लिए उपयोग में ली जाती है और कमल गट्टे की माला लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए होती है। लाल चंदन दुर्गा जी के लिए, मंगल के लिए, विरोधी प्रवृत्तियों को शांत करने के लिए, स्फटिक माला सिद्धिदात्री तंत्र के लिए होती है। नीले कमल माला जो है वो काली के लिए होती है। हल्दी की माला गणेश भगवान के लिए होती है, गुरु के लिए होती है और आ, काली कमला बगलामुखी के लिए होती है। सफेद चंदन की माला गायत्री मंत्र फलीभूत होती है। यहाँ ध्यान रखिएगा, सफेद चंदन सबसे अच्छा बताया जाता है गायत्री मंत्र को, और कहा भी गया माँ गायत्री को सफेद चंदन बहुत पसंद है। सफेद चंदन गायत्री मंत्र फलीभूत होता है और मनोकामनाओं को शीघ्र पूरा करता है।
सूक्ष्म शरीर का विकास, विद्यार्थियों की विद्या और उसमें ऊर्जा लाता है, मन में शांति लाता है, अनिद्रा, शमन और धन संबंधित परेशानियों को दूर करता है। ये बताया गया है अलग अलग स्थानों पे और इनके अलग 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 चीजें हैं। तो इसकी शुरुआत कैसे करते हैं? इसमें हम क्या करते हैं, माला शोधन करने के लिए आसन को शुद्ध करते हैं, फिर षटकर्म करते हैं। षटकर्म करने के बाद हम अधिमर्शन करते हैं, न्यास प्राणायाम करते हैं और उसके बाद न्यास करते हैं। न्यास के यहाँ मंत्र दिए गए हैं। फिर पृथ्वी पूजन करते हैं और पृथ्वी पूजन के बाद संकल्प करते हैं। संकल्प का मतलब होता है कि हम ये माला शोधन का कार्य करने जा रहे हैं। उस संकल्प की विधि के बाद तिलक धारण किया जाता है और तिलक धारण करने के बाद में अक्षत और उसके बाद जो पंचगव्य है, पंचगव्य का ये ऊपर ऊपर जो सूत्र है, पंचगव्य जो हमने पांच चीजें बनाई जिसमें गोमूत्र होगी और गो गो गोमय होगी, गो दुग्ध होगा, गो दिग्ध यानी दही होगा और गो घृत होगा। तो गो में गोबर को पानी में भिगो के छोड़ दिया जाता है रात को, और जब वो पानी नितर जाता है, यानी पानी में जो ऊपर ऊपर वाला हिस्सा है उसे छान कर लिया जाता है। गो गोबर को सीधा ना लेके गोबर को गो गोमय को पानी में भिगो दिया जाता है। गोमूत्र है, गोमय है, गोदुग्ध है, इन सबको मंत्र के साथ जोड़कर इन्हें जप किया जाता है। तो ये उसमें मुख्य रूप से होता है। तो फिर ये पंचगव्य बनाने की विधि होगी। फिर पंचगव्य में माला को रख के शोधन किया जाता है। फिर माला को पंचगव्य में डालने के बाद जल से प्रक्षालित किया जाता है। फिर जल से साफ करने के बाद कपड़े से उसे साफ करके चंदन, अगरू और गंधक उस पर लगाया जाता है और उस पर उसका घर्षण किया जाता है ताकि उसके अंदर वो खुशबू बैठ जाए। फिर धूप से और दीपक से
क्या हुआ? कनेक्शन कट गया लगता है उनका ना। जी सर,
माफी चाहता हूँ, लाइट को नेट डिस्कनेक्ट हो गया था किसी कारण से, तो मैं नेटवर्क से जुड़ा हूँ।
कोई बात कोई कोई बात
क्या हम कंटिन्यू करें?
जी सर।
ठीक है, अभी मैं वापस उसको स्क्रीन शेयरिंग कर देता हूँ।
जी सर।
तो यहाँ हमने बात की थी कि माला को धूप और दीप से उसकी पूजन करके और फिर इसको शुरुआत की जाती है। अब यहाँ एक चीज हमें समझने है कि ये जो मैंने बताया ना, ये मैंने अभी तक माला का आ, संस्कार यानी उसके अंदर की जो अशुद्धि है उसको हमने साफ कर लिया पंचगव्य से। अब माला के वर्णों के अक्षरों की स्थापना होती है। यहां से आप देखिए माला के वर्ण अक्षरों के बारे में ये सारा का सारा अक्ष मालिका से लिया गया। तो ये कैसे होता है इसको अच्छे से समझिए। अ से लेके जो अ, अ से लेके छंग तक टोटल इक्यावन अक्षर है। इन इक्यावन अक्षरों का जो बनाव है, यानी कि अगर आप उसे पढ़ेंगे तो उसमें ये दिया गया है कि जब सृष्टि का निर्माण होता है तो उसका क्रम कैसा है, तो उस क्रम से बनाना और वापस उसे समेटना दो क्रम होता है, यानी कि सृष्टि के बनने की प्रक्रिया और वापस उसके प्रलय की प्रक्रिया। ये बनने की प्रक्रिया और प्रलय की प्रक्रिया को पचास पचास में बांट दिया जाता है। पचास पचास दो बार आ गया तो ये इक्यावन अक्षर होते हैं। उसमें छंकार जो सुमेरु होता है माला का जो एकदम ऊपरी वाला भाग होता है वो स्थिर होता है, उसको हम उसको हम अलग से जप करते हैं, उसके अलग से प्रतिष्ठा करते हैं, तो उसे हम उल्लंघन नहीं किया जाता है। ये छंकार सुमेरु होता है। छंग से बाकी बच के जितने भी अक्षर है वह कुल हो गए पचास। तो पचास को सीधे क्रम में एक बार लिया जाता है, फिर और दोबारा लिया जाता है, तो पचास पचास सौ आठ अक्षर है वो हृदय चक्र के आठ अक्षर है। ये कौन से, एक बार हमने यहाँ क्लास दी थी तो मैंने बताया कि जितने भी वर्ण अक्षर है, जैसे कि अ आ ई वाला, इसकी पूरी जो सीक्वेंस है उसमें पहला अक्षर ले लीजिए अ, इसी प्रकार से क ख घ घ ड़ का पहला अक्षर ले लीजिए क, च छ झ झ ण का पहला अक्षर ले लीजिए च, ट ठ ढ ढ का पहला अक्षर लीजिए ट, इसी प्रकार से त थ ध ध न का पहला अक्षर लीजिए त, प फ ब भ म का पहला अक्षर प, इसी प्रकार से य र ल व श का पहला अक्षर य, और इस प्रकार से अंतिम में श का ये आठ अक्षर हो जाते हैं। ये आठ अक्षर यहाँ दिए गए हैं। इन आठ अक्षरों को हम अष्टदल कहते हैं। ये आठ दाने आज अलग से आ जाते हैं। तो जो सौ दाने, पचास प्लस पचास सौ, और आठ दाने एक सौ आठ, और जो सुमेरु है छंकार, ये एक सौ नौ अक्षर होते हैं। इनको जब किया जाता है तो इस प्रकार से बोला जाता है, ओम अकार मृत्युंजय सर्व व्यापक प्रथम अक्षरे प्रतिष्ठा, यानी तुम प्रथम अक्षर में अकार प्रतिष्ठित हो, आकार प्रतिष्ठित हो। आप देखेंगे छोटी ई कार, बड़ी ई कार, उ कार, बड़ा उ कार, री कार, छोटा री कार, ल, र कार, छोटा बड़ा ल कार, एकार, एंकार, ओकार, इस प्रकार से आप इसको देखेंगे तो ये अ अंक तक हो गया, फिर क से शुरू हो गया, क, ख, ग, घ, ड, प, ये पूरा पूरा कंटिन्यू चलता है। आप यहाँ देखेंगे जब आप पचास तक पहुंचते हैं तो ड़कार होने के बाद इक्यावन वापस अ शुरू हो जाता है। ये इसका विज्ञान है। यानी पचास तक तो आपका ड़कार पूरा हो गया, ड़कार ये स, ये आपके आज्ञा चक्र में आता है, और उसके बाद इक्यावनवा अक्षर जो है वापस अ शुरू हो जाता है। अ, आ, ई जो हमने शुरू में अभी ऊपर लिया था, ये सौ तक चलता है, हंड्रेड तक। ये देखिए हंड्रेड तक मैं इसको दिखा देते हैं, ये छिन्नवे और ये आपका हंड्रेड, ये लास्ट अड़कार फिर वापस आ गया, जो पचास पे था ये सौ पे आ गया। अब एक सौ आठ वाले दानों को देखिए, एक से लेके आठ, अ, क, च, ट, त, प, य, श, ये आठ दाने अलग से इनको और स्थापित किया जाता है बोल के। और छंकार जो अंतिम आ गया एक सौ नौ, उसको फिर कहते हैं छंकार। तुम परम, तुम परा, परात्पर तत्व को बताने वाले, यानी सभी तत्वों से परे हो, तुम श्रेष्ठ हो और तुम हमें ऊर्जा और ज्योति देने वाले हो। तुम्हारे से सारा कुछ जो ये ऊर्जा और विद्वान है, तुम हमारे इस छंकार में प्रतिष्ठित हो जाओ और इस इस मेरुमाला के प्रधान मन के, के प्रतिनिधित्व के रूप में तुम हो जाओ। ये प्रधान मन का हो जाता है। इस प्रकार से ये पूरे के पूरे जो दल है, ये पूरे के पूरे ये उसके अंदर प्रतिष्ठित होते हैं। फिर माला की प्राण प्रतिष्ठा के लिए ये ये मंत्र बोले जाते हैं, जिसमें जो प्राण है वो उसमें हमेशा हमेशा के लिए स्थिर हो जाए। ये बोला जाता है कि प्राण स्थिर हो रहा है, प्राण स्थिर होता है। और जब ये प्राण स्थिर होता है फिर आप जप कर सकते हैं। जप कैसे किया जाता है उसकी विधि भी उसमें बताई गई है। जप हमेशा माला को सदा दाहिने हाथ में रखकर जप किया जाता है। माला को भूमि पर नहीं गिरने दें, इसीलिए आप उसमें धूल ना जमे। इसके लिए अच्छा है कि हम माला को जप करते समय हमेशा आ, उसको गोमुखी में रखकर जप करें। माला को जप करते समय अंगूठा और मध्यमा का और अनामिका से फेरे और किसी और अंगुली से कभी नहीं फेरे। माला को पर नाखून नहीं गड़ाने, नाखून का दबाव नहीं डालना है। माला के सुमेरु को कभी नहीं लांघना है। माला को सदैव गोमुखी में रखना होता है। ध्यान देवता के मूल भाव पर रखिए कि देवता कौन है, उस जिस जप कर रहे हैं उसके देवता के मूल भाव में उसके भाव क्या है, उसके अंदर के गुण क्या है, उसके ऊपर रखे। अपने माला को स्वयं प्राण प्रतिष्ठा करनी होती है। माला पूरी होने पर सुमेरु को ललाट और दोनों आंखों पर स्पर्श कर पुनः प्रारंभ कर रहे हैं। बार बार ऐसा करने से ध्यान बाधित होने लगे तो मानसिक कर सकते हैं। यानी जब भी आप जप करें मान लीजिए, तो आपके माला जैसे सुमेरु आया, सुमेरु आते हुए अपने आंख, दोनों आंख पे और ललाट पे लगाया। अगर ये बार बार ना हो पाए तो आप प्रथम शुरू कर दीजिए और अंतिम में कर लीजिए, बाकी आप मानसिक कर सकते हैं। जप के लिए अपनी ही माला का प्रयोग करनी है, दूसरे की माला को नहीं करनी है। जिस माला की प्राण प्रतिष्ठा आपने की उसी माला को अपने पास रखना है। माला जप करने के लिए अलग होगी और पहनने के लिए अलग होगी। ऐसा नहीं हमने पहन ली उसी से हम जप कर रहे हैं, उसी को हम लेके चल रहे हैं। जो माला आप अपने जप कर रहे हैं मंदिर में उसको आप अलग रखिए। अगर आपको बाहर आना जाना होता है, ट्रेवलिंग करनी पड़ रही है, बाहर कहीं जाना पड़ता है, तो वह माला आपको अलग करनी होती है। इस प्रकार से माला को आप अलग अलग स्थान पर रहते हैं और अलग अलग तरीके से उसका स्थापन करते हैं। ये पूरा का पूरा आ, माला के कर्मकांड की पूरी पुस्तक यानी किताब है बनाई हुई। और इसकी जो एक सौ आठ दाने हैं उनके साथ हमें क्या क्या आवश्यक सामग्री चाहिए, ज्यादा सामान नहीं चाहिए, एक सौ आठ दानों की एक माला होनी चाहिए, कुछ अक्षत पुष्प हो गए, चंदन हो गया, अगरबत्ती हो गया, इत्र हो गया, जल हो गया। और हमने पंचगव्य के लिए जो पांच चीजें बताई, गोमूत्र, गोमय, गोदुग्ध, गोदध और घी, कपूर, अष्टगंध। अष्टगंध एक खुशबू, एक एक एक, एक हमारे जैसे कुमकुम आता है वैसे ही होता है। और दो छोटे तौलिए जिससे हम हाथ साफ करें और एक माला को साफ करें, गंगा जली, गोमुखी, कांसे या तांबे की थाली जिसमें हम माला को लेकर रगड़ के साफ कर सके, और तांबे का पात्र जिसमें पंचगव्य बनाया जा सके, पीपल के नौ पत्ते यदि हो सके तो लिया जाए ताकि उस पे अष्टदल बनाया जा सके, आठ अक्षर बना के उसके ऊपर माला को रखकर ये प्राण प्रतिष्ठा की जा सके। अगरू एक प्रकार से एक अच्छा सुगंध होती है। कुश, कुश इसलिए ताकि हम पंचगव्य बनाने में कुश के जल का भी उपयोग करते हैं। ये सारी सारी चीजें थी। इनका जो ये पुस्तक जो हमें ये जो बनाया गया है ये कहाँ कहाँ से इसके संदर्भ ग्रंथ है ये वहां वहां से लिया हुआ है। इसमें अक्षमालिका उपनिषद ये पंडित श्री राम शर्मा आचार्य द्वारा जो है वहां से लिया गया है। गायत्री के दैनिक अनुष्ठान पर साधना ये भी पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी के द्वारा संपादित की पुस्तक से लिया गया है। कर्मकांड भास्कर से लिया गया है, शिव पुराण से लिया गया है, गायत्री महाविज्ञान से लिया गया है और योग चूड़ामणि उपनिषद से लिया गया है, महेश्वर तंत्र से लिया गया है, अथर्ववेद से लिया गया है और इससे भी लिया गया है। ये सारा का सारा जो मटेरियल है ये हमारे आचार्य जी जो कि यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं हरिद्वार में, उन्होंने इसका बनाया और हम इस पे काम कर रहे हैं। और साल में विशेष तिथियां हैं जिनके बारे में यहाँ दिए गई है। इन विशेष तिथियों के अंतर्गत हम माला की प्राण प्रतिष्ठा हम ऑनलाइन भी करते हैं, निःशुल्क रूप से करते हैं। उन विशेष तिथियों के अंतर्गत आती है। प्रत्येक मतलब हम लोग अभी इसको कब कब कर रहे हैं वो बता देते हैं, लेकिन इसको आप खुद करना चाहें तो चैत्र मास की शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा, अक्षय तृतीया को, गायत्री जयंती को, गुरु पूर्णिमा, श्रावणी पर्व, ऋषि पंचमी, धनतेरस, दीपावली, दीपोत्थान एकादशी, अश्विनी मास के शुक्ल पक्ष प्रतिपदा, बसंत पंचमी, शिवरात्रि आदि इसके इसमें करते हैं। इसके अलावा अतिरिक्त और भी अपने सुविधा अनुसार कर सकते हैं। हम लोग धनतेरस, ये धनतेरस को, गुरु पूर्णिमा से को और बसंत पंचमी को विशेष रूप से नवरात्रि की प्रथमा को इसकी प्राण प्रतिष्ठा करते हैं। जितने भी साधक हो जाते हैं ऑनलाइन इसकी प्राण प्रतिष्ठा की जाती है। और उसके अलावा हम लोग इसको अन्य अवसरों पर भी करते हैं।
प्रश्न है तो आप लोग पूछ सकते हैं।
हटा लेते हैं मेरे ख्याल से।
जी भाई साहब, मेरे
अच्छा जी, माला को।
सभी का माइक
नहीं।
आचार्य जी मेरा भी एक प्रश्न है।
जी बोले।
जी आचार्य जी आप जैसे भी बताए कि चंद्रमा जिसका नीच मतलब है और सूर्य है, सूर्य को ठीक करना है, चंद्रमा को ठीक करना है, मंगल को ठीक करना है, तो हम कैसे जानेंगे कि हमारा चंद्रमा खराब चल रहा है या सूर्य खराब चल रहा है या मंगल खराब चल रहा है?
कुछ नहीं जानना है आपके, आप, आपके अंदर जितने भी ग्रह नक्षत्र है ना, वो सारे के सारे सूर्य से निकलते हैं और समस्त अक्षरों का यानी इन समय के गुण हैं, तो 24 गुणों के अंतर्गत सारे के सारे जितने भी हमारे ग्रह नक्षत्र वो आ जाते हैं।
हम्म।
यदि आपको लगता हो कि हमारा कोई एक ग्रह, हमारा कोई ग्रह कमजोर है, तो देखेंगे कि उससे संबंधित हमारे गुण की कमी है। आप गुणों की साधना करेंगे तो पूरी हो जाएगी। अगर आपको लगता है कि मेरे अंदर ये गुण की कमी है, तो इसका मतलब वो ग्रह भी गड़बड़ है, वो ग्रह आपका नक्षत्र गड़बड़ है, तो ये उसका प्रभाव होता है।
एक एक प्रश्न और है।
उदाहरण के तौर पर आपने चंद्रमा की बात कही, तो कैसे पता लगता है? जब कोई व्यक्ति मानसिक ज्यादा तनाव में आता है, उसका मन स्थिर नहीं होता, हर बार एकदम मूड जो है वो बहुत ज्यादा फ्लेक्चुअल होता है, कभी तो बहुत ज्यादा प्रसन्न हो जाता है, कभी एकदम निराश हो जाता है, वो स्थिर नहीं है, स्थिर नहीं है, उसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, इसका मतलब उसका चंद्रमा गड़बड़ है। और उसके लिए अगर वो शील गुण है, अगर वो श्रमशीलता गुण से जप करे तो ठीक हो जाएगा।
सर जैसे कहते हैं किसी के कुंडली में सर्प दोष है या बच्चा मांगलिक है, तो इसमें क्या दोष होता है ये चंद्र ग्रह सूर्य ग्रह?
देखिए देखिए जो ज्योतिष विज्ञान है ना, उसमें अपने हिसाब से उन्होंने इस तरह की चीजों को हमें प्रेडिक्ट करते हैं। हमें ये ध्यान रखना है कि मनुष्य अपने भाग्य का निर्माता आप है। वो जो ग्रह नक्षत्र है ना, वो हमारे भाग्य को नहीं बनाते, हमारे कर्म हमारे भाग्य को बनाते हैं। तो हमारे कर्मों का प्रभाव इसीलिए गड़बड़ है कि हमारे अंदर वो गुण नहीं है। समझिएगा, बाहर के ग्रह नक्षत्र हमारे शरीर को प्रभावित नहीं करते, वो तो केवल उसकी गणना करते हैं, हम उससे प्रभावित नहीं हो रहे। हमारी आंतरिक ज्योतिषी के माध्यम से हमारे आंतरिक चीजों का आंकलन किया जाता है, वो एक आंका जाता है कि इस व्यक्ति का व्यक्तित्व, इस व्यक्ति का प्रभाव ही होगा। हमारा जो भीतरी अगर हमारे अंदर ऊर्जा है, शक्ति है, तो हम उसको बदल सकते हैं। ये कहा गया है कि मनुष्य अपने भाग्य का निर्माता आप है, चित्त का प्रक्षेपण जीवन है, और ईश्वर जो है वो सर्वव्यापी न्यायकारी है। अगर इस सिद्धांत को हम माने तो ज्योतिष विज्ञान केवल हमें सहायता करता है कि हमारे ये जो कौन से ग्रह नक्षत्र है, कौन से गुणों की कमी है।
उस गुण को आप जप कर ले तो पूरा है। जब व्यक्ति उस गुण का जप नहीं कर सकता तो उसके लिए वो उस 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 चीजों का धारण कर लेता है, उस तरह के रत्नों का धारण कर लेता है। लेकिन अगर आप उसके अंदर वो गुण आ जाएगा तो ठीक हो जाएगा। उदाहरण के तौर पर कोई मांगलिक दोष है, मंगल तेज है, इसका मतलब वो थोड़ा सा डोमिनेट होगा, उसकी पर्सनैलिटी थोड़ी हावी होगी, यानी वो अपने जीवन साथी के साथ वार्तालाप करेगा तो उसे दबाने का प्रयास करेगा। अगर वो सामंजस्य के लिए जप कर ले, अगर वो शील गुण है, समन्वय गुण के लिए जप कर ले, अगर वो सहृदयता गुण से जप कर ले, तो ये चीजें ठीक हो जाएगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। हमारे हमने देखते हैं इसमें परेशानी दूर हो जाती है। तो ग्रह नक्षत्रों से आप चीजों को कैलकुलेट करते हैं, अगर आप गुणों से साधना करते हैं तो आपको पता हो या ना हो, वो सब चीजें स्वतः ही ठीक होने लगती है। इसीलिए गायत्री जो आरती है चालीसा, उसमें लिखा है ग्रह नक्षत्र ब्रह्मांड गति सब गतिवान तुम्हारे प्रेरे। गायत्री मंत्र इन सभी ग्रह नक्षत्रों को स्थिति को ठीक कर देता है, और उसमें गुणों की साधना की तो वो तीव्र प्रभाव डाल देगा। क्लियर हुआ रश्मि जी?
जी जी सर, मतलब जी भैया जी, आचार्य जी, ये समझ में आया कि जैसे अगर
अगर हम अगर हम है ना, अगर हमें उसका विज्ञान तो ठीक है, ज्योतिष अपने आप में पूर्ण है, पर हम अपने जीवन के उत्थान के लिए अपने कर्म को प्रधान दे तो ये ज्यादा अच्छा रहेगा।
हाँ।
और कर्म को प्रधान देने के लिए उस तरह के गुणों का विकास किया जाए, गुणों के लिए साधना की जाए।
बिल्कुल।
और भगवान कृष्ण ने कहा भी है, मैं वहीं वास करता हूँ जहां मेरे भक्त मेरे गुणों का गान करते हैं। और जब स्वयं भगवान आपके साथ जुड़ गए तो फिर दूसरे ग्रह नक्षत्र आपके साथ क्या बिगाड़ पाएंगे।
अच्छा शिव कुमार जी, एक छोटा सा बात है, जैसे ये जो, अ, माला का विज्ञान है, ये बिल्कुल एक गहराई से करना चाहिए, जिसको भी करे, प्राण प्रतिष्ठा करें, इसका प्रयोग ठीक तरह से करें। तो ये अगर आदमी, अ, साधारण मनुष्य अगर नहीं करता तो मेरा ख्याल है कि इसको ना ही करे तो अच्छा है।
ठीक है, आपकी अच्छी बात हुई।
अगर, अगर पूरी तरह अगर
मैं ये सही कह रहे हैं आप, आप सही कह रहे हैं कि आप ऐसा माने कि यदि गायत्री मंत्र बहुत तेज प्रभावशाली है, इसका जप ना करें तो ठीक है, ये होता ही आया है।
हाँ जी।
फिर हमारे गुरु ने आके में क्यों कहा नहीं तुम गायत्री मंत्र का जप करो, क्योंकि
नहीं, बिना माला के, माला के, मैं माला के बिना की बात कर रहा हूँ, बिना माला के।
हाँ, आप, आपका प्रश्न तो पिछले पिछली बार भी यही था, और हम ये कहना चाह रहे हैं कि आपकी मनोवृत्ति जैसी आप वैसा करिए, लेकिन कोई माला करना चाहे तो उसके लिए जान ले, इसका विज्ञान जान ले, इसके विज्ञान को समझ ले।
हाँ।
आप, आप मान ले अपने हिसाब से जो भी माने, पर जो गुरु परंपरा चलती है, जब आप गुरु के सानिध्य में साधना करेंगे तो वो तो आपको माला देंगे और माला संस्कार करा के देंगे, क्योंकि गुरु परंपरा से जो चीजें चलती है उसका निर्माण होता है।
मैं साधारण, मैं सा,
अपनी सुविधा के अनुसार मैं क्या करूं, आप अपनी सुविधा अनुसार जो कहना कह लीजिए। मैं यहाँ गुरु की जो परंपरा के बारे में बताने के लिए प्रतिनिधित्व कर रहा हूँ, तो मुझे उसका ठीक ठीक बताना आवश्यक है, बाकी माने ना माने वो स्वतंत्र है।
नहीं, पूरा विज्ञान बहुत बहुत आनंद में बताया आपने। इतना इतना गहरा विद्वान है, इसका विज्ञान है कि हम सबको समझना चाहिए। और मेरे विचार से अगर करना है तो बिल्कुल विधि अनुसार किया जाए, वो मेरा कहने का विधि अनुसार करना चाहिए। अच्छा, एक छोटा सा प्रश्न हो रहा है, फ-, एक अपना प्रश्न ही कह सकता हूँ। फर्स्ट के मेरे पास एक माला थी रुद्राक्ष की, वो पता नहीं कहे कि मेरी वाइफ के डेथ के बाद प-, प-, मिली, टूटी हुई मिली, तो उसका, उसका विसर्जन कैसे किया जाए, क्योंकि उसको दोबारा, अ, अ, उसका शोधन करना वो करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है। तो ऐसी कईयों के पास माला होगी जो पड़ी हुई है, खराब हो गई है, तो उसका कैसे करना चाहिए, उसका निष्कासन कैसे, कैसे किया जाए?
देखिए, वैसे तो आप माला को दोबारा पिरो के उसका माला जैसे ही वापस पिरो देते हैं ना, जो अक्षर वापस उनमें अगर कोई दाना अगर कम हो गया तो आप बाजार से लेकर उसमें और दाने डलवा ले और उसका आप जप करिए। अगर आप चाहें नहीं जप नहीं करना है तो उसको आप धारण भी कर सकते हैं, गले में पहन भी सकते हैं। रुद्राक्ष को तो पहना भी जाता है। और हम अगर, अगर आपने याद होगा कि हम लोगों ने, जिन लोगों ने गायत्री की दीक्षा ली गुरुदेव से, तो एक छोटा मनका भी उन्होंने पहनाया था गुरुदेव ने, यानी दीक्षा के अंतर्गत। तो ये रुद्राक्ष वहां चूंकि इतनी बड़ी पूरी माला सबके लिए उपयोग उपलब्ध नहीं होती, एक खर्चा बनता, तो एक दाना आपके गले में डाल दिया गया। आप पूरी की पूरी दाना पहन सकते हैं, आप उपयोग कर सकते हैं, अन्यथा आप किसी योग्य व्यक्ति को दे सकते हैं जिनको आवश्यकता है, वैसा भी कर सकते हैं। लेकिन उसका विसर्जन का मतलब होता है कि जब वो बिल्कुल ही उपयोग में नहीं आती है, या जब हमें लगता है कि हमारे इस वस्तु को दूसरा कोई उपयोग में नहीं ले। उदाहरण के तौर पर जब कोई उच्च स्तरीय साधक होता है, वो अपनी वस्तुओं को या तो किसी पात्र व्यक्ति को दे देता है, अगर उसे कोई पात्र व्यक्ति नहीं मिला तो वह उन्हें जमीन में या जल में प्रवाहित कर देता है, क्योंकि उसका दुरुपयोग को दूसरा ना करे, क्योंकि उसके अंदर ऊर्जा आती है, उसके अंदर ऊर्जा आती है। इस ऊर्जा का जब भी कोई दूसरा साधक जप करेगा, हमने देखा है कि जब जब हम कोई ऐसे व्यक्ति, हमसे जो उच्च साधना करने वाले व्यक्ति है, उनके पास वो माला छोटी होगी, दाने छोटे हो गए, उन्होंने भेंट स्वरूप हमें दे दी, हमने उस माला से जप करना शुरू किया, शोधन करने के बाद तो हमें पता लगा कि उससे हमारे अंदर और ज्यादा ऊर्जा आ गई। ये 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 प्रभाव पड़ता है व्यक्ति के वस्त्रों का। इसीलिए तो हम लोग आ, कई बार होता है ना कि गुरुदेव की कोई चीज मिल गई, अरे गुरु की मिट्टी मिल गई, गुरु का कपड़ा मिल गया, ये इसलिए कि उन व्यक्तियों के प्राण ऊर्जा उस शरीर से जुड़ी रहती है। तो माला में तो ज्यादा प्राण जुड़ा होता है, क्योंकि वो उस उस स्थिति में है, उस भाव से जुड़ा है माला उस समय, तो उस व्यक्ति की माला मिल जाए तो और ज्यादा श्रेष्ठ है। तो आप उसे पात्र व्यक्ति को दे सकते हैं, अन्यथा उसको सबसे बढ़िया है कि आप गंगा में विसर्जित भी कर सकते हैं यदि आपको उपयोग लगते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आदरणीय शुक्ला जी, छोटे छोटे दो प्रश्न हैं। एक तो जैसे कुछ लोग क्या करते हैं कि मंदिर जो बना रखा होता है वहीं कोई माला रखी होती है और परिवार के सभी लोग आते हैं, वो एक एक उसी माला को करते हैं, तो ये भी इसका मतलब निषेध हुआ, गलत हुआ।
देखो, जब जब मेरी मानसिकता कुछ और है, मेरा प्राण कुछ और तरीके का है और मैं उस प्राण से जप कर रहा हूँ, आप आए तो आप जब जप करेंगे तो उस माला के अंदर उस प्राण है, तो आपको एडजस्ट करने में, उसके प्राण से एडजस्ट करने में आपको समय लगेगा, तो आप बड़ा मजा नहीं आएगा। आप अपनी माला रखिए, दो चार पांच साल तक उसी से जप करिए, थोड़े दिन बाद जैसे ही माला को आप हाथ लेंगे ना, आपकी मनोभूमि तुरंत आ जाए। अभी कहते हैं हम जब कहते हैं मनोभूमि नहीं बन रही, उसका कारण है कि उसमें दूसरे के संस्कार जुड़ गए ना, दूसरे के उसमें प्रभाव जुड़ गए।
हम्म। हम्म हम्म।
इसीलिए ये कहा गया है कि जैसे रति क्रिया गुप्त होती है, उसी प्रकार से ये जो उपासना साधना है ना, उसे हमें गुप्त रखना चाहिए, उसे ढक कर करना चाहिए, उसको दिखा कर नहीं करना। देखो माला कर रहा हो, माला को जप करते समय सुमेरु में करना है, ऐसे दिखा के नहीं करना है। जितना आप अपनी माला की और उसकी गुणता को गुप्त रखते हुए जप करेंगे, उतना ही वो आपको लाभ देगा।
तो अब जैसे कि बसंत पंचमी आ रही है तो उसमें अपना उसको नई माला कोई लेके उसमें प्राण प्रतिष्ठा करके स्वयं करके और तब
अच्छा जी।
करके मैं ये कहना चाह रहा हूँ, जैसे अभी भाई साहब ने कहा, तो हम ये कहना चाह रहे हैं कि आप करके देखेंगे ना तभी वो पता लगेगा। हम कई बार होता है कि अपने हिसाब से समझते हैं, मैं यहाँ आप जैसा ही व्यक्ति था, मुझे भी लगता है यार इतना क्या, इतना क्या इसमें बड़ा झमेला है, ऐसे करो वो लाओ वो लाओ, सिंपल लो माला जप कर लो। लेकिन जब करने के बाद पता लगा कि वह चीज, वह जो माला है ना, वो हमें बल दे रही है, वो हमें, वो हमें प्रेरित कर रही है, उसकी प्रक्रिया, उसका विचार आते ही मन दौड़ता है कि बस उस माला को लें और जप करें। वो क्या होता है, वो गहरा संबंध बन जाता है आपका और उसका। और जब जप करने के लिए इच्छा होती है ना, उसका हाथ में लेती, वो एक क्रम बन जाता है, एक लूप बन जाता है, उस माला से एक ऊर्जा मिलनी शुरू होती है, उसका आनंद आने लगता है। और उस आनंद से फिर ऐसा लगता है खूब जप करो, खूब जप करो, आनंद आता है, मजा आता है। तो वो तभी आएगा जब रस आएगा, जब हमारा उसके साथ, औजारों के साथ हमारे संबंध जुड़े हो। हम तो एक जहाज भी लाते हैं तो उसका संस्कार करते हैं, गाड़ी खरीद के लाते हैं उसका संस्कार करते हैं, हम कोई भी चीज लेके आते हैं तो माला तो बड़ी उपयोगी चीज है, ईश्वर तक जोड़ने की विधि है, उसका तो संस्कार होना भी चाहिए।
अभी जैसे बसंत पंचमी आई तो उस दिन कर सकते हैं, मतलब स्टार्ट, मतलब ला के कहते हैं।
एकदम आप कर सकते हैं। और आ, आप लोगों को विधि तो पता लग को करेंगे तो आप भी उसमें ऑनलाइन जुड़ जाइएगा, अपने पास सामग्री रखिएगा।
ठीक है।
और ये जो आप जो माला का पंचगव्य तैयार करके रखिए, जब माला को पंचगव्य से धोने से शुरू करते हुए और अक्षमालिका के एक एक मंत्रों को वहां से बोला जाएगा और भाव किया जाएगा, आप अपने अपने हिसाब से करें। और तुलसी की या सफेद चंदन की माला उपयोग में लेकर आप उसकी प्राण प्रतिष्ठा करें। हाँ, प्राण प्रतिष्ठा दो मंत्रों के लिए की जाएगी, एक गायत्री मंत्र, एक महामृत्युंजय मंत्र। कोई ये सोचता है हम अलग मंत्र से प्राण प्रतिष्ठा, हम अलग मंत्र के लिए जप करें, तो वहां वो प्राण प्रतिष्ठा नहीं है, भाव दो ही चीजों के लिए होगा। तो आप वहां जुड़कर ऑनलाइन कर सकते हैं टेलीग्राम के ग्रुप से।
तो यहाँ मैं आपका, मेरा नंबर आपके पास सही है, आपको हम उस ग्रुप में जोड़ देंगे माला प्रतिष्ठा वाले में, उसमें टेलीग्राम में होगा, आप सभी लोग कर सकते हैं, निःशुल्क होगा, सामग्री आपके पास है, वहां से तो एक व्यक्ति के लिए बोले उतने समय और 200 लोग जुड़े तो भी उतने समय, तो उनके लिए तो वो बोल देंगे।
हाँ, हम्म, ठीक है। हम्म, हम्म।
और आप अपनी माला की प्राण प्रतिष्ठा करने के पश्चात आप उस चीज को अपने जीवन में खुद कर सकते हैं। और एक बार आप समझ गए तो उसके बाद आप उस जप का करेंगे उस माला से आपको महसूस होगा। ये हमने भी देखा, जो साधक पहले जप करते थे उस, उसके बाद तो एक अच्छी और अच्छी बढ़िया माला आप तैयार करवा के मंगवा लें। और उसमें ये अगर आप माला मंगवाएं तो बेस्ट रहेगा कि मैं आपको एडवाइस दूंगा कि 100 दाने तो एक जैसे आकार के, जो 8 दाने हैं सुमेरु के पास के वो छोटे हों, वो छोटे इसलिए ताकि।
द्यौः शान्तिरन्तरिक्षं शान्तिः पृथिवी शान्तिरापः शान्तिरोषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिर्विश्वे देवाः शान्तिर्ब्रह्म शान्तिः सर्वं शान्तिः शान्तिरेव शान्तिः सा मा शान्तिरेधि। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।